वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा का स्नातक पार्ट वन का examination form online fill up हो रहा है। सत्र 2021 से 2024 का जो एग्जामिनेशन फॉर्म घर बैठे ऑनलाइन छात्र भर रहे हैं, बहुत दिल खुश हुआ आपको ये वीडियो देखकर, क्योंकि वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा का जो स्नातक पार्ट वन का आप जैसे ही यूट्यूब पर सर्च करेंगे VKSU exam form 2021 से 2024, तो सबसे पहले BIHAR INFO यूट्यूब चैनल का ही वीडियो आ रहा है। और दस हज़ार प्लस छात्र ने उस फॉर्म को देखकर घर बैठे फॉर्म को भरे हैं, यानी कि उस वीडियो को दस हज़ार प्लस छात्र वीडियो देखे हैं और घर बैठे फॉर्म भरे हैं। बहुत ही मन खुश हुआ। और जो चैनल से छात्र नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप शेयर किए हैं ऐसे ही शेयर कीजिए वीडियो को, ताकि सभी छात्र का सपोर्ट BIHAR INFO पर बना रहे। और हम बात करते हैं कि आज प्रमोटेड का जो लिंक है, प्रमोटेड छात्र, बैक छात्र, फेल छात्र फॉर्म को कैसे भरेंगे। तो सबसे पहले हम ये बता देते हैं कि जो आपका स्नातक पार्ट वन में एग्ज़ाम देना चाहते हैं इस बार स्नातक भाग वन का, पहले से यदि आपका नंबर कम है, एग्ज़ाम स्नातक पार्ट वन का नहीं दिए हैं, तो आपको क्या करना है कि सर्च करना है Bihar info dot in, B I H A R Bihar info dot in, Bihar info dot in search करने के बाद आपको आ जाना है वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको दिख रहा है स्नातक पार्ट वन एग्जामिनेशन फॉर्म 2021 से 24 अप्लाई ऑनलाइन हो रहा है। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे तमाम जानकारी को पढ़ते जाना है, बी सी टू का और जनरल का तीन सौ पंचानवे। अब नीचे आपको दिख रहा है एक प्रमोटेड लिंक एक्टिव, इस पर आपको कर देना है क्लिक। ऐड आता है तो ऐड को बंद करते हुए आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाना है। अब देखिए इसमें कौन से छात्र भर सकते हैं, या तो आपका सेशन 2020 से 23 होगा, या तो सेशन आपका 2019 से 22 होगा, या आपका सेशन 2018 से 2021 होगा। तीनों सत्र का आपको फॉर्म भरना है। तो आपको क्या करना है कि आ जाना है वेबसाइट पर। वेबसाइट पर आने के बाद अब आपको करना क्या है कि ये जो स्टेप है, पहला स्टेप है, इसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करना है। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको कहाँ मिलेगा, ये आपको पहले से मिला होगा, नहीं मिल लिए हैं अभी तक, बैक हो गए हैं, नहीं फॉर्म को भरे हैं, तो आपको क्या करना है कि चले जाना है अपने कॉलेज में और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से ले लेना है। चलिए रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दर्ज करते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आपको क्या करना है कि फिलअप कर देना है। इसके बाद आपको valid mobile number, valid mobile number की आपके पास एक मोबाइल रहना चाहिए जिस पर ओटीपी आए। इसके बाद सेंड ओटीपी पर कर देंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी चला गया है, ओटीपी यहाँ से दर्ज करना है। अब आपको क्या करना है कि ओटीपी दर्ज करने के बाद वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई कर देते हैं तो आपके पास क्रिएट पासवर्ड आएगा। क्रिएट पासवर्ड में आपको क्या करना है कि यदि आपका कैंडिडेट का नाम है तो कैंडिडेट का नाम पूरा दर्ज कर दीजिएगा। अब कैंडिडेट का नाम जो भी है, मान लीजिए कि कैंडिडेट का नाम यहाँ पे दर्ज कर बड़ा पी कर दिए। अब पी कर दिए, मान लीजिए कि और कोई भी आपका कैंडिडेट का नाम है, मान लेते हैं कि प्रियंका है, पिंकी है, तो हम बड़ा पी कर दिए। इसके बाद हम आई एन के आई ये छोटा कर दिए। इसके बाद हम क्या करेंगे कि पासवर्ड में अब इसके बाद बड़ा पी रहना चाहिए, इसके बाद सब छोटा रहना चाहिए। अब एक दो तीन चार पाँच कर दिए। अब इसके बाद क्या करेंगे कि सी, सी फिर आपको री इंटर करना है, तो फिर आपको क्या करना है कि P I N K I Pinki, बड़ा पी रहना चाहिए। इसके बाद एट द रेट नहीं लगाना है। इसके बाद एक दो तीन चार पाँच लगाना है। इसके बाद क्रिएट पासवर्ड पे हम कर देंगे क्लिक। क्रिएट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद ये लॉगिन का ऑप्शन आ गया। हम इसको क्या करेंगे, क्लिक here to login करेंगे। लॉगिन करने के बाद अब इसमें आपको क्या करना है कि यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दर्ज करना है। चलिए दर्ज करके आगे बताते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड, पासवर्ड आपको बता दिए कि नाम का पहला अक्षर बड़ा रहना चाहिए, इसके बाद सब छोटा रहना चाहिए, इसके बाद एक दो तीन चार पाँच जो भी हो लगा देना है। इसमें एट द रेट सिंबल कुछ नहीं लगाना है। इसके बाद I am robot पे क्लिक कर देना है, I am not robot, और लॉगिन पे कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपका date of birth, mother's name, father's name और स्टूडेंट नेम आ जाएगा। ये आप लोग देखे थे जो आपका रजिस्ट्रेशन था, रजिस्ट्रेशन ये 20 से शुरू हुआ था, 20 से रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ था, यानी कि ये 2020 से 23 का ये फॉर्म फिलअप कर रहे हैं और सामने ये पोर्टल ओपन हो गया है। यदि आपका 19 का है पोर्टल नहीं खुला है तो 19 वाले छात्र इंतजार कर लेंगे, बाद में होगा। यदि 18 सेशन है आपका नहीं खुल रहा है तो इंतजार कर लेंगे। ये 20 का हम भर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे आधार नंबर तमाम जानकारी के साथ इसको हम फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद ये आगे का जो स्टेप है फॉलो करेंगे। तो चलिए इसको हम जल्दी से भरते हैं, भरकर आगे का जो स्टेप है बना लेते हैं हम। इसको बनाने से पहले जो भी डिटेल से भरने से पहले यहाँ से फ़ोटो हम सिग्नेचर बना लेते हैं पहले, क्योंकि फ़ोटो और सिग्नेचर बनाने में छात्रों को दिक्कत हो रहा है। तो यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर पे हम फ़ोटो पे करेंगे क्लिक और जो फ़ोटो है यहाँ से फ़ोटो को ले लेते हैं। यहाँ से हम फ़ोटो ले लिए हैं। फ़ोटो को क्या करेंगे कि हम यहाँ पे छोटा करेंगे, इसमें साइज़ बनाएंगे। साइज़ बनाने के बाद इसको नीचे से क्रॉप फोटो पे करेंगे क्लिक और यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद फिर से हमको क्या करना है कि इसको होम पेज पर आना है। होम पेज पर आने के बाद फ़ोटो एंड सिग्नेचर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको फिर से डाउनलोड करेंगे और यहाँ पे जो भी है सिग्नेचर यहाँ पे लेंगे। सिग्नेचर लेने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इसको भी हम क्या करेंगे कि छोटा करेंगे, इसको हम छोटा करेंगे। तो क्या करना है कि इसको छोटा करने से पहले यहाँ पे छोटा नहीं हो रहा है तो आपको फिर से सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे ये छोटा नहीं हो रहा है तो इसको फिर से हम सिग्नेचर को छोटा करेंगे। तो चलिए छोटा करके फिर से हम आगे का स्टेप बताते हैं। यहाँ से जो सिग्नेचर है हम क्रॉप करके छोटा कर लिए हैं। इसके बाद हम क्रॉप सिग्नेचर पर करेंगे क्लिक। ऊपर से आकर क्या करेंगे कि इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद अब इसको क्या करना है कि बैक आ जाना है। बैक करने पर आपको साइट पे रिडायरेक्ट हो जाना है। अब इसको भी बैक कर लेना है, इसको भी बैक कर लेना है। अब आपको क्या करना है, अब आप डिटेल्स पे आ गए हैं। डिटेल्स पे आने के बाद तमाम जानकारी को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद आपको आगे बढ़ना है। अब आपको क्या करना है कि तमाम जानकारी को भर लेना है। जैसे कि जेंडर है, आप जेंडर चुनाव कर लेंगे, आधार नंबर डाल देंगे, रिलीजन डाल देंगे, कैटेगरी भी डाल देंगे। कैटेगरी आप सावधानी से डालिएगा। सब कैटेगरी में आपको नट एप्लीकेबल कर देना है, माइनॉरिटी में नो कर देना है, पीडब्ल्यूडी में भी नो कर देना है।
इसके बाद ई डब्ल्यू एस यदि आपका है तो यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। नेशनलिटी में इंडिया और डोमिसाइल में बिहार, जो भी आपका स्टेट हो। एड्रेस में आपको विलेज पोस्ट और एड्रेस लाइन टू में आपका पीएच डाल दीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट डाल दीजिएगा। इसके बाद स्टेट, सिटी, पिन कोड आप चुनाव करने के बाद ईमेल आईडी डालिएगा। इसके बाद आप फोटो का चुनाव करिएगा। तो चलिए फ़ोटो का चुनाव करते हैं। इसके बाद आपको मैं घोषणा करता हूँ पे कर देना है क्लिक। इसके बाद आपको क्या करना है कि आगे का जो स्टेप है अपडेट प्रोफाइल पे कर देना है क्लिक। तो चलिए क्लिक करके आगे हम बढ़ते हैं। अब आपको क्या करना है कि जैसे ही अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, यदि फोटो और फोटोग्राफ का इंस्ट्रक्शन आता है तो इसमें आपको क्या करना है कि फोटोग्राफ को फिर से क्रॉप करना है और क्रॉप करके आगे का जो स्टेप है आगे आपको भरना है। तो फिर से आपको फोटो को बढ़िया से क्रॉप कीजिए, फिर से वहीं से साइज वहीं से बनाना है, साइज बनाकर फिर से आगे का जो स्टेप है आगे का फॉलो करिए। जैसे ही हम अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक किए तो आपके सामने ऐसा ही स्टूडेंट पोर्टल खुल जाएगा। यहाँ पे परीक्षा के लिए आवेदन करें, यहाँ पे ऑप्शन खुल गया है। अब इसमें देखिए फोटो सिग्नेचर यदि इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं कर रहा है तो उसको बार बार क्रॉप कीजिए, बार बार क्रॉप करेंगे, दो बार तीन बार करेंगे तो वो साइज फोटो ले लेगा, क्योंकि ये मोबाइल से ही हो जा रहा है। नहीं भी हो रहा है तो आप लैपटॉप से भी कर सकते हैं, लैपटॉप से भी आपका हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। फोटो को दो बार क्रॉप करेंगे, सिग्नेचर को भी दो बार क्रॉप करेंगे इसी वेबसाइट से, तो आपका हो जाएगा, फिट हो जाएगा। अब इसके बाद परीक्षा के लिए आवेदन करना है तो इस पर आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सभी जानकारी को मिलान कर लेना है। मिलान करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है कि नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद सब्जेक्ट में आप देख रहे हैं तो सब्जेक्ट आपका ऑनर्स माने कि ये जो है सबका एग्जाम देना है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन देख लेना है। सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन देखने के बाद यहाँ पे जो भी आपका जानकारी है यहाँ पे दर्ज करते हुए इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे बॉक्स पे। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद प्रोसेस टू पेमेंट पर आगे का ऑप्शन जो है आगे बढ़ेंगे। बढ़ने के बाद यहाँ पे आपसे जो जानकारी मांगा जाएगा, यहाँ पे जानकारी आपको कंफर्म एंड पे पर कर देना है क्लिक, और पे का जो स्टेप है आप आगे इस वीडियो के माध्यम ऑप्शन आ गया है यूपीआई का, इसके बाद कार्ड का, नेट बैंकिंग का। हम यूपीआई से पेमेंट करेंगे तो यूपीआई करेंगे यहाँ पे। अब इसके बाद यहाँ पे अब आपको क्या करना है कि फ़ोन पे से करना है तो फ़ोन पे करिएगा, गूगल पे करना है तो गूगल पे से कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे हम यूपीआई आईडी को फिलअप करते हैं। तो चलिए यूपीआई आईडी को फिलअप करते हैं। फिलअप करने के बाद जो आगे का स्टेप है हम आपको बताते हैं। यदि फ़ोटो सिग्नेचर में दिक्कत हो रहा है तो आपको क्या करना है कि इंतज़ार कर लेना है। इसके बाद देखिए अब ये हम वेरीफाई कर लिए, यहाँ पे वाई बी एल लगा दिए और यहाँ का हम हटा दिए। ये पेमेंट मेथड है, यूपीआई से करेंगे। वेरीफाई करने के बाद ये आगे का जो स्टेप है, आगे का जो प्रिंट का ऑप्शन रहेगा वो सामने आपके स्क्रीन पर आ जाएगा और ये पेमेंट का ऑप्शन यहाँ पे आगे का हो रहा है।
प्रोसेस पर क्लिक किए। क्लिक करने के बाद ये पेमेंट का जो लिंक है आपके गूगल पे फ़ोन पर पर भेज दिया है, वहाँ से आप पे करेंगे इसको। देखिए फ़ोटो सिग्नेचर को बहुत सारे छात्र परेशान थे, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप लैपटॉप से कीजिए, लैपटॉप से आपका हो जाएगा। लैपटॉप नहीं है तो फ़ोन पर भी कल से होने लगेगा। पेमेंट सक्सेसफुल हो गया। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद ये प्रिंट आ गया सक्सेस का। इसके बाद हम यहाँ से जो प्रिंट है यहाँ पे हम प्रिंट करेंगे। प्रिंट करने के बाद इसको हम सेव कर लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पेमेंट का स्लिप है, इसको हम ओपन करेंगे। आ, इसको क्या करेंगे कि यहाँ पे सेव करेंगे। सेव करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे कि बैक आएंगे। फिर से हम क्या करेंगे कि बैक आएंगे। तो जो बैक आने पर साइट है उसका, साइट पर हम आएंगे। साइट पर आने के बाद यहाँ पे फिर से आपको क्या करना है कि लॉगिन आईडी पर आना है। और लॉगिन आईडी पर आने के बाद अब आपको क्या करना है कि फिर से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करना है और अपना पासवर्ड डालना है। देखिए लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आ गया कि परीक्षा का आवेदन प्रिंट करें। इसके बाद इस प्रिंट को प्रिंट कर लेना है। ऊपर आप देख सकते हैं कि सभी जानकारी आ गया है, बारकोड भी आ गया है। सभी जानकारी को मिलान कर लेना है। मिलान करने के बाद नीचे प्रिंट का ऑप्शन है, यहाँ से प्रिंट करेंगे। इस प्रिंट को डाउनलोड करने के बाद इसको अपना प्रिंट निकाल लेना है। प्रिंट निकालने के बाद कॉलेज में इसे जमा करने जाना है। कॉलेज का डेट का इंतजार कीजिए, कल या परसों से कॉलेज में जाकर इसको जमा कर देना है। जमा करने के साथ साथ आपका डॉक्यूमेंट क्या लगेगा, ये प्रिंट आपका लगेगा, साथ ही नामांकन रसीद लगेगा और पैसा भी लगेगा। प्रैक्टिकल जिनका होगा उनका पैसा भी लगेगा। तो आप इस प्रिंट के साथ अपने कॉलेज में जाइए और इसका हार्ड कॉपी और एक और टू कॉपी, इसका दो कॉपी निकालिएगा। एक कॉपी अपने घर रखिएगा, एक कॉपी को अपने कॉलेज में जमा करना है। और जो अपना ग्रेजुएशन का डॉक्यूमेंट है, ग्रेजुएशन में आपका डॉक्यूमेंट मिला है, पूरा डॉक्यूमेंट अपने कॉलेज में लेकर जाना है, जीरोक्स करके कॉलेज में जमा कर देना है। तो ये स्टेप है पूरा आरा यूनिवर्सिटी का स्नातक पार्ट वन का एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का। तो आपको कैसा लगा, आप एक बार इंतजार कीजिए, एक और वीडियो आएगा स्नातक पार्ट वन के रिगार्डिंग, जब कॉलेज का नोटिस आ जाएगा कि कॉलेज में क्या-क्या जमा करना है। तो इसको ऐसे ही आप जमा कीजिए, अपना फॉर्म भरिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take.